रुपए को ABC में इस प्रकार बांटा गया है कि ए को बी से 70 रुपया ज्यादा और बी को सी से 80 रुपए अधिक मिलता है, तो इन तीनों का अलग अलग हिस्सा कितना है। एक तो आप इस सवाल को ऑप्शन से बहुत आसानी से खत्म कर सकते हैं। क्यों? सवाल में तीनों का हिस्सा पूछ रहा है और आप देख सकते हैं कहता है ए को बी से 70 रुपए ज्यादा और बी को सी से 80 रुपया ज्यादा है, तो आंसर हो गया कितना आपका बी नंबर। देख लो, इससे ये 80 रुपया ज्यादा और इससे ये 70 रुपया ज्यादा। और कहीं पर ऐसा है क्या, ए को बी से 70 ज्यादा और बी को सी से 80 ज्यादा। देख लीजिए 80 ज्यादा 70 ज्यादा, जोड़ के भी चाहे तो देख लीजिए, तीनों जोड़िएगा तो 530 पुर जाएगा, तीनों जोड़िएगा तो 530 पुर जाएगा। इसका मतलब हमारा आंसर कितना हो जाएगा, बी हो जाएगा। तो ऑप्शन से क्या करना है, सिर्फ देख लेना है, जल्दी से आंसर आपका हो जाएगा। नहीं तो फिर मानना पड़ेगा सी को मानना पड़ेगा एक्स, तो 80 रुपया ज्यादा है तो मानना पड़ेगा एक्स प्लस 80, और फिर 70 ज्यादा है तो एक्स प्लस 80 प्लस 70 मानना पड़ेगा, एक्स प्लस 150। और फिर तीनों को जोड़ के बराबर 530 करेंगे तो एक्स का मान निकल जाएगा, तो फिर ये भी निकलेगा, ये भी निकलेगा, ये भी निकल जाएगा। तो एक तो ऑप्शन हो गया हमारा, अदरवाइज और में देखो ए बी सी, सी के हिस्सा को एक्स कह दिए, बी सी से 80 ज्यादा है तो ये हो जाएगा एक्स प्लस 80 हो जाएगा। हाँ, अब फिर देखिए ए जो है ना इससे 70 ज्यादा है तो कितना हो जाएगा, एक्स प्लस 150 हो जाएगा। ये x इससे 80 ज्यादा, इससे 70 ज्यादा। अब पता है इन तीनों को क्या करेंगे, इन तीनों को हम जोड़ देंगे और जोड़ के बराबर कितना करेंगे 530, क्योंकि 530 रुपए को ही इन तीनों में बांटा गया है, तो इन तीनों के हिस्सा को यदि हम जोड़ देंगे तो 530 के बराबर नहीं होगा। जोड़िए x x x कितना 3x, और 150 और 80 कितना 230, और 230 जाके उधर घट जाएगा तो कितना 300, 300, तो x का मान कितना 100 हो गया, x का मान 100 हो गया। अब तीनों का हिस्सा निकालना है तो 100 बैठाइए, x का मान 100, 180 और फिर 250, तो आंसर हमारा हो जाएगा 250, फिर इसके बाद 180, फिर इसके बाद 100। तो एक तरीका हमारा ये होगा, ऐसे करेंगे, और दूसरा तरीका क्या करेंगे, सीधे ऑप्शन से देख लेंगे। इस सवाल के लिए बेस्ट आपका ऑप्शन ही है, ये 2-4 सेकंड का सवाल है, नजर जितना देर में 80 बड़ा और 70 बड़ा पड़ जाए। बढ़े आगे, इसमें कुछ पूछना है किसी को बोलिएगा।
चलो नेक्स्ट पे आते हैं, जरा ध्यान दीजिएगा सब लोग। हमारा ये अगला सवाल है, देखिएगा सब लोग। 2495 रुपए को एबीसी में इस प्रकार बांटा जाए कि ए के भाग से 15 रुपया, बी के भाग से 30 रुपया और सी के भाग से 50 रुपए कम कर दिए जाने पर इनका अनुपात इतना रह जाता है। बताइए कितने पैसे को बांटना है? 2495 रुपए को बांटना है। 2495 रुपए को बांटना है। क्या उसी का ही रेशियो दिया है? नहीं, उसका रेशियो इसका रेशियो ही नहीं है। अगर इसका ही रेशियो होता ना तो इसको झट से इस रेशियो में बांट देता, लेकिन कहता नहीं, कहता है ए में से 15 रुपया, ए में से 15 रुपया, और बी में से 30 रुपया और सी में से 50 रुपया कम करने के बाद जो पैसा बचा उसका ही रेशियो है। तो आप बताइए सब लोग, 50 और 30 80, 15 95 घटा दीजिए तो 2400 रुपया बचा, 2400 रुपया बचा। और इसका ये रेशियो दिया हुआ है कितना, 3 रेशियो 2 रेशियो 7। मतलब ए में से 15 रुपया, बी में से 30 रुपया और सी में से 50 रुपया जब कम करते हैं तब जो पैसा बचता है उस पैसे को इस रेशियो में बांटा गया है। तो आप बताओ इस रेशियो में हम किसे बांटेंगे? 2400 रुपए को, 2400 रुपए को बांटेंगे। चलिए बांटिए, क्योंकि 2400 रुपए का ही रेशियो है ना कि 2495 का है। तो चलिए 2400 रुपए को इस रेशियो बांटिए, 7 2 9 और 3 12 से भाग दीजिए 200, तो एक रेशियो का मान 200, तो तीन रेशियो का मान, तो 200 से गुणा करो ना 600, 600 रुपया। फिर यहां पर 200 गुना 2 400 रुपया, आ फिर 7 गुना 200 कितना, 1400 रुपया आपका। तो यहां पर आप देख सकते हैं कि ए का हिस्सा 600, बी का हिस्सा 400, हेलो हेलो, और सी का हिस्सा 1400, 1400। तो आंसर यहां पर करने के लिए क्या करेंगे आप देखो, जितना जितना रुपया आप घटाए थे ये 600, 400, 1400 आंसर नहीं होगा, क्योंकि ये तो आपका 2400 रुपया बचा है उसमें से है। और जबकि सच्चाई यह है कि बांटना है हमको 2495 रुपया बांटना था, आई जो है बटा है कितना, 2400 रुपया। तब सही में हिस्सा क्या होगा, तो जितना जितना आप कम किए थे ना उतना उतना आप क्या करिए, जोड़ दीजिए, तब जाके राइट आंसर हो जाएगा आपका। तो 15 रुपए इसमें जोड़ दो, 30 रुपए इसमें जोड़ दो और 50 रुपए इसमें जोड़ दो। अब ये जो हिस्सा मिलेगा ना 615, 430 और 1450, ये आपका सही हिस्सा हो जाएगा और ये हिस्सा 2495 में से हो जाएगा। आंसर कौन सा? ए हो जाएगा। समझ में आया बात? जितना पहले घटाए थे उतना फिर क्या करेंगे, लास्ट में जोड़ देंगे हम। नोट करिएगा। ऑनलाइन वाले विद्यार्थी आंसर बताइए, सवाल दिखे कोशिश करना है, आंसर बताना है। नहीं बुझाया? यहां पर देखो ना, 15 रुपये में से आप कम किए थे, बी में से 30 रुपया कम किए थे और सी में से 50 रुपया कम किए थे। तो ये जो आपका रिजल्ट मिला ये गलत रिजल्ट है, ये तो कम किया हुआ रिजल्ट है। या फिर ये कहे तो 2400 रुपया में से ही हिस्सा है ये, आज जबकि हमको 2495 को एबीसी में बांटना है, है ना। तो जितना जितना आपने कम किया था उतना इतना सबसे आखिरी में क्या करेंगे, जोड़ देंगे, हमारा सही आंसर हो जाएगा। चलो अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, ध्यान दीजिएगा सब लोग। ये भी उसी तरह का सवाल है। क्यों? सवाल क्या करें, 2186 को एमएनपी में बांटना है। यदि उनके हिस्से में से 26 रुपए, 28 रुपए, 32 रुपए कम कर दिया जाए तो शेष राशि का रेशो इतना है। तो सबसे पहले तो 2186 में से इन तीनों को पहले जोड़ के घटाइए, आज जो मिलेगा, कैसे मिला 2400, उसको इस रेशियो में बांट के एम का हिस्सा निकालिए। किसका हिस्सा निकालिए? एम का। और एम में कितना घटाए थे आप? 26 रुपया। वो 26 रुपया जोड़ दीजिएगा तो सही आंसर हो जाएगा आपका। पिछले क्वेश्चन में तीनों का निकालना और इस क्वेश्चन में सिर्फ एम का निकालना हो जाएगा। आंसर बोलिए, 672, 656, 656 आंसर हमारा 3 हो जाएगा। चलो इसको स्किप करते हैं, अब बना लेंगे यहां पर। अब देखिए यहां पर क्या कहता है, यह भी तो लगता है कि वही सवाल है, सी का पूछता है इसमें, है ना। एनटीपीसी मेंस 2022। तीन मित्र ए बी और सी 5525 रुपए, एबीसी कितना रुपया जी? 5525 रुपया आपका। देखो 5525 रुपए की राशि को आपस में इस प्रकार विभाजित करते हैं कि यदि ए बी और सी को प्राप्त होने वाले राशियों में से क्रमशः 50 रुपया, 100 रुपया, 75 रुपया निकाल दिए जाए। पैसा उतना बांटना है, लेकिन उससे पहले एबीसी में से कुछ कुछ निकाल देना है और निकालने के बाद रेशियो इतना बचता है।
है ना। तो पहले 5525 में क्या करना है, 75 50 100, 225 को क्या करना है, घटा देना है। फिर जितना पैसा बचेगा उसको इस रेशियो में बांट के सी का मान निकालना है। किसका पूछ रहा है? तो सी का मान निकालना है। और आप सी में से कितना कम किए थे, कितना निकाले थे, 75 रुपया। सी का मान आएगा 75 रुपया वापस जोड़ देंगे, हमारा कोई ना कोई सही जवाब आ जाएगा। आंसर 2475 आपका आ जाएगा। बना लीजिएगा, बनाना पड़ेगा, है ना। आइए आगे बढ़ते हैं। देखो एकरा में थोड़ा सा और बढ़ा दिया है सवाल को। जितना सवाल, जितना चीजें आपने पिछले सवाल में किया वो तो करना ही है, साथ साथ और कुछ एक्स्ट्रा करना है इसमें। तो जरा ध्यान दीजिएगा सब लोग, मैं बताता हूं। ये CHSL का पूछा हुआ सवाल है, ईयर हमें ध्यान में नहीं है, लेकिन मान के चलिए 4-5 साल के आसपास में ही आपका है, है ना। ये CHSL का प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन आपका है, लगभग 17-18 से अब तक में आपका कोई साल का है। अब तक इधर 22-23 का, 22 का नहीं है, 21 का नहीं है, उधर का आपका है 17, 18, 19, 20 इसके आसपास में आपका है, है ना। ये CHSL का प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है। बढ़िया सवाल है, थोड़ा सा चीजें काफी कुछ इसमें दे रखा है। मामला यही है, कहता है 15,525 रुपए की राशि, लेकिन इस सवाल को आप कर सकते हो, आप कर सकते हैं पीछे वाले कंसेप्ट के आधार पर यदि आप पढ़ेंगे इसको तो। लास्ट में थोड़ा सा क्या करना है, सही सही डाटा निकाल के फिर 16, 77 और 37 तीनों में जोड़ के आंसर बोल देना है। देखिए ना, 15,525 रुपए की राशि है, सुनील, अनिल और जमील के बीच इस तरह विभाजित की जानी है कि यदि उसके हिस्से में से 22 रुपया, 35 रुपया और 48 रुपया कम कर दे तो रेशियो इतना हो जाता। अभी तक तो वही सवाल है, चलो बनाते हैं। 15,525, 15,525 रुपया है, 15,525 रुपये है। अब इसमें से बताइए कितना कितना कम करना है। तो सुनील में 22 रुपया, अनिल में 35 रुपया, जमील में 48 रुपया कम करना है। तो बोलिए ना, इसको तो नहीं जोड़ेंगे तो 48 और 22 कितना हो गया, 70, 70 और 35 105, 105 को इसमें से माइनस करिए तो हो जाएगा 15,420 रुपया शेष बचेगा। ये शेष है। अब इसी पैसे को क्या करना है, इसी पैसे को क्या करना है, 7:10:13 में बांट देना है। बताइए रेशियो किसका किसका है, सुनील का, अनिल का और जमील का आपका है। तो बताइए क्या इस रुपए को इस रेशियो में बांट सकते हैं? कैसे बांटते हैं? रेशियो को जोड़ के और उसमें भाग करेंगे, हैं, रेशियो को जोड़ के उसमें हम भाग करेंगे।
तो बताइए रेशियो को जोड़ेंगे तो कितना आएगा? 13 10 23 और 7 30 आएगा, 30। आप 30 से उसमें जरा भाग देके बताओ कितना आएगा, 514 है ना। तो 30 से उसमें भाग दिए 514, यानी एक रेशियो का मान 514 हो गया, एक रेशियो का मान 514 हो गया। तो बोलो 7 रेशियो का मान कितना हो जाएगा? तो 514 को इससे हम गुणा कर देंगे तो कितना होगा, 3598 रुपया हो जाएगा। फिर इसके बाद आप सब लोग ध्यान दीजिए, एक रेशियो का मान जब 514 आ चुका है तो 10 रेशियो का मान कितना होगा, गुणा करिए 10 से 5140 हो जाएगा। हाँ, फिर सुनिएगा यहां पर 514 से हम 13 में मल्टीप्लाई करेंगे, 86 80 66 66 82। तो ये चीजें आपका है, है ना, करिए ना। देखिए 13 चौके 52 का 2 हाथ में 5 हो गया, और 13 एकम 13 5 18 का 8 1 हो गया, और 13 5 65 1 66 66 82 हो जाएगा आपका, है ना। चलिए तो ये हो गया 66 82 हो गया आपका। तो बताइए ये तो शेष पैसा में कितना कितना वो निकला, शेष पैसा में कितना कितना वो निकला। अब आप जितना जितने रुपए घटाए थे उतना उतना जोड़ दीजिए। तो बोलिए 22 घटाए थे तो इसमें 22 जोड़िए, 35 घटाए थे तो इसमें 35 जोड़िए, 48 घटाए थे इसमें 48 जोड़िए। तो ऐसा करने से ही सबका मूल हिस्सा निकल गया। 15,525 में कितना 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 वो निकल गया। लेकिन सवाल यहीं पे खत्म नहीं हुआ है, आगे पढ़ो क्या कहता है। देखिए यदि उनके मूल हिस्सों में, तो मूल हिस्सा तो हमने जोड़ के लिख ही दिया, मूल हिस्सों में 16 रुपया, 77 रुपया और 37 रुपये जोड़ दिए जाते हैं। मूल हिस्सा तो यही बन चुका है। और इसमें कहता है कि 16 रुपया, 77 रुपये और 37 रुपये जोड़ दिए जाते हैं। 16 रुपये, 77 रुपये और 37 रुपये जोड़ दिए जाते हैं, तब रेशियो क्या होगा? तो चलिए ना, मूल हिस्सा तो ही है, एक में और 16 रुपया जोड़ दीजिए। नहीं, आप फिर कितना जोड़ना है, 77 रुपया जोड़ना है।
37 रुपया जोड़ना है। और जोड़ने के बाद जो आएगा उसके बीच का रेशियो तैयार करना है आपको, रेशियो तैयार करना है। तो चलो जोड़ते हैं। 8 2 10 6 16 का 6 1, 9 2 11 1 12 और 1 13 का 3 हो गया 1 और 6 हो गया और यहां 3 हो गया, 36 36 हो गया। यहां 52 52 हो जाएगा और यहां हो जाएगा 77 77 67 67, है ना। तो आपको क्या लग रहा है 36 36 52 52 67 67 देख के आपको लग रहा है कि 101 से कट रहा है। ये रेशियो तैयार करना था, 101 से कटेगा 36 बार में, 101 से कटेगा ये 52 बार में और 101 से कटेगा 67 बार में। तो हमारा आंसर 36 52 67, ऑप्शन नंबर कौन सा, डी हो जाएगा। थोड़ा लास्ट वाला जोड़ के देखिए, कहीं 35 35 बार में नहीं कट रहा है, नहीं तो 66 66 अकेले ही है। ठीक है, आंसर हमारा डी हो जाएगा। थोड़ा सा ही लास्ट वाला लाइन बढ़ा दिया कि यदि उसके मूल हिस्से में इतना इतना रुपए जोड़ देंगे तब रेशियो बताओ कितना होगा। नोट करिए, कुछ कहना है बोलिएगा। हाँ भाई
उसमें मूल वैल्यू नहीं लिखे, 514 से की है।
फिर से
सर मूल वैल्यू उसमें जैसे 3598 बढ़ रहा है मूल वैल्यू में उसमें हमको रेशियो लास्ट में निकालना है 514 गुना 7 प्लस 22 और फिर
जी, 514 गुना 7 प्लस 22,
प्लस फिर 16, उसके बाद तीनों का रेशियो अलग अलग लिख के उसमें नहीं था।
तो ऐसे तो किए हैं। 514 गुना 7,
वैल्यू लिखे, वैल्यू नहीं
514 गुना 7 प्लस 22 प्लस,
तीनों का
एक मिनट हला नहीं, ऐसे तीनों को लिख देंगे।
उसके बाद
तो किए कैसे फिर किए आप
514 कॉमन है
है, बट 500 इसमें तीन को टर्म हो गया, नहीं कर सकते हैं, एक टर्म, दो टर्म, तीन टर्म। 514 कॉमन कहां है? 514 सिर्फ इसमें है, इसमें भी 514 रहेगा, इसमें भी 514 रहेगा, तब कॉमन लेंगे।
ABC
हाँ तीनों, मतलब यहां भी यहां भी, तो भी कॉमन नहीं लेंगे। 514 तब लेंगे जब 514 खाली ई टर्म में रहने से नहीं होगा, इसमें भी होगा, इसमें भी होगा, इसमें तीन टर्म बनेगा तो इसमें 514, इसमें भी, इसमें भी, तब 514 कॉमन लेंगे हम। ऐसा नहीं कर सकते, गलत है ये। हाँ भाई और बोलिए, आप लोग बोलिए जी, कोई डाउट है तो। आप नहीं समझे शायद, समझ गए, झूठ बोलते हैं, समझ गए, चलो ठीक है। तो यहां पर हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुनिएगा। देखो बड़ा खतरनाक सवाल है जी, ये हमको भी डर लगता है देख के इसे, थोड़ा सा कैलकुलेटिव है और कुछ नहीं है ना। ऐसे ये सवाल जो है इधर लगभग 3-4 साल से देखने को मिल नहीं रहा है, है ना। इसको 1-2 साल और हम रखेंगे मटेरियल में, उसके बाद इसको हटा देंगे, है ना। पूछबे नहीं करेगा तो काहे के लिए विद्यार्थी को परेशान करे, है ना। लेकिन अभी रहेगा 2 सालों तक, है ना। तो ये चीजें यहाँ पर पहले का है, लगभग 5-7 साल पहले का ये क्वेश्चन है, उसके बाद इस टाइप का क्वेश्चन रिपीट नहीं किया है, है ना। लेकिन मैं बता रहा हूं, हमारा काम है बताना, है ना। हो सकता है आ जाए सवाल। सुनिएगा, 600 रुपए को ए, बी और सी में विभाजित किया जाता है। 600 रुपए को ए, बी, सी में बांटना है। कह रहे ए के हिस्से का 2/5 भाग से 40 रुपया ज्यादा और बी के हिस्से के 2/7 भाग से 20 रुपया ज्यादा और सी के हिस्से के 9/17 भाग से 10 रुपया ज्यादा, क्या है, बराबर है, सभी बराबर है। अब कहता है कि ए का हिस्सा कितना होगा। देखो एक सवाल को पहले बारीकी से आप समझिए, फिर इस पे आपको क्या करना पड़ेगा, अभ्यास थोड़ा करना है, 2-3 सवाल लगाइए, उसके बाद जो है सवाल कम समय बनेगा, है ना। पहले समझना है आपको, अब समझने में चाहे जो समय लगे। सुनिएगा, 600 रुपए को एबीसी में बांटना है, कहता है ए के हिस्से का 2/5, तो बोलो क्या होगा, 2a/5। ए के हिस्से का 2/5 से 40 रुपया ज्यादा, ये जो 40 रुपया ज्यादा कह दिया ना, ये रेशियो भंग कर दिया। यहां रेशियो अब डायरेक्ट वे में नहीं बनने वाला है, प्लस 40 कर दिया। रेशियो हमेशा गुणात्मक संबंध में रहता है तब बनता है, प्लस माइनस में नहीं बनता है। अब इसके बाद कहता है, क्लिक रहा आप ही डर जाएंगे तो हम लोग का क्या होगा। आपको क्या लगा हमारी बात से, क्या लगा आपको? हम इसलिए बोले कि थोड़ा सा आप कम से कम अलर्ट हो जाइए यहां पर, है ना। आगे बढ़ते हैं, सवाल हमको क्या डराएगा, है ना जी। आगे बढ़ते हैं, बी के हिस्से का 2/7, बी के हिस्से का 2/7, है ना, बी के हिस्से का 2/7 से 20 रुपया अधिक, तो प्लस का 20 कर दिए। फिर इसके बाद कह रहा है सी के हिस्से का 9/17, सी के हिस्से का 9/17 से 10 रुपया अधिक, तो प्लस का 10 कर दिए। और कहता है सब बराबर है, सब बराबर है, नहीं बराबर का चिन्ह यहां दे दो, बराबर का चिन्ह यहां दे दो। सवाल कहता है ए के हिस्से का 2/5 से 40 रुपया ज्यादा, बी के हिस्से के 2/7 से 20 रुपया ज्यादा और सी के हिस्से के 9/17 से 10 रुपया ज्यादा, और सब आपस में क्या है, बराबर है, सब बराबर बराबर है।
अब देखो यहां पर 600 रुपया को बांटना है और एक का हिस्सा निकालना है, तो आपको लग रहा है कि बांटने के लिए तो रेशियो चाहिए ही, जब तक रेशियो नहीं रहेगा तब तक हिस्सा नहीं निकलेगा, है ना। तो यहां पर हम क्या करेंगे, तीन टर्म बराबर 1 2 3, जब सिर्फ दो टर्म बराबर होता है तब तो LHS RHS इधर उधर करके वहीं पे सॉल्व कर लेते हैं, लेकिन जब भी कभी गणित में तीन टर्म बराबर हो तो उसको कोई ना कोई कांस्टेंट के बराबर मानते हैं। जैसे बराबर में के मान लो, है ना, तीन टर्म बराबर है तो उसको कोई ना कोई कांस्टेंट के बराबर मानते हैं, आप के मान लो। या फिर थोड़ा सा सहूलियत जानते हैं कब होगा, थोड़ा सा सहूलियत कब होगा, जब देखिए ई क्या लिखा है यहां पर, यहां क्या है 2 और यहां 2, तो ये 9 2 और 2 का लसा लीजिए, 12 कहां से जी, हाँ अभी सही बोले 18। यहां पर 9 2 2, 9 2 2 का लसा 18 हो गया, ठीक है। तो यहां पर हम मान लेंगे, जानते हैं क्या, 18 के मान लेंगे, 18 के हमने मान लिया, सिर्फ के नहीं माने, 18 के माने हैं कांस्टेंट। मानने के लिए कुछ भी मान सकते हो, उससे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन 18 के मानेंगे थोड़ा सहूलियत होगा, कटेगा भिन्न नहीं बनेगा आपका। चलिए अब यहां पर बारी बारी से इसको हम क्या करेंगे, उससे इक्वेट करेंगे। इसको हम देखो, इसको जो है एक बार इक्वेट करेंगे 18 के से और ए का मान निकालेंगे। तो आप सब लोग बताइए ए का मान कितना होगा, तो हो जाएगा 18 के, अब प्लस का 40 है उधर किसमें जाएगा, माइनस में, तो माइनस का 40। अब फिर इसके बाद यहां क्या 2/5, जब उधर भेजेंगे तो उलट जाएगा, 5/2 हो जाएगा। अगर हम बात बी का करते हैं, अगर बात हम बी का करते हैं तो एक बार इसको इक्वेट करना पड़ेगा किससे, फिर 18 के से। तो बताइए देखिए 18 के माइनस का 20 हो जाएगा, 18 के माइनस का 20। देखिए 18 के, और ये जो प्लस का 20 है ना उधर माइनस में जाएगा, तो आपका हो जाएगा 18 के माइनस 20, और गुणा में b के साथ गुणा में क्या 2/7, जब उधर भेजेंगे तो उलट जाएगा 7/2, ये b का मान हो गया। और फिर देखो c का मान कितना होगा, तो 18 के इसको इक्वेट करेंगे उससे, तो 18 के माइनस 10 और 9/17 है ना, तो गुना में हो जाएगा 17/9 हो जाएगा आपका। ठीक है, बताइए कितना हो जाएगा जी। देखो अब कोष्ठ के बाहर में है तो इससे गुणा एक बार इसमें भी होगा और इससे गुणा एक बार इसमें भी होगा, तो आप बताइए कितना होगा, 18 5 90 के बटा 2 कितना 45 के हो जाएगा। और माइनस 40 5 200 बटा 2 कितना 100 हो गया है ना। फिर यहां पे आ जाइए, 18 7 126 में 2 से भाग दिया 63 के, और 20 7 140 में 2 से भाग दिया माइनस का 70 हुआ ना जी। और वैसे ही यहां पर 9 से 2 बार में यानी 34 के, देखो एक जगह भिन्न रह गया आपका 170/9, एक जगह भिन्न बट गया। जानते हैं ये 18 के माने ना, इसलिए बहुते कम भिन्न मिला, अगर के मानते ना तो और सब जगह भिन्ने भिन्न खाली मिलबे करता आपका, है ना। तो इतनी ध्यान रखिएगा, के मानने से भी सवाल बनेगा, लेकिन अगर इसका लसो विथ के मान लेंगे तो ज्यादा अति उत्तम आपका है। कहीं ना कहीं भिन्न से बचना है, भिन्न कम मिलेगा, कैलकुलेशन नहीं होगा आपका। आप बताइए ए का हिस्सा है, बी का हिस्सा है, सी का हिस्सा है, अगर हम तीनों को जोड़ देंगे तो क्या 600 नहीं हो जाएगा? 600 रुपया को बांटना है तीनों में, 600 रुपये बांटा गया ए में, बी में, सी में, तीनों को फिर से जोड़ देंगे तो वापस 600 हो जाएगा आपका, है कि नहीं बात? तो चलो जोड़ देते हैं, सब लोग जोड़िए इसको, जोड़िए। सवाल में दिया हुआ है कि A plus B plus C बराबर 600, सब जोड़िए, बोलिए 45 और 63 और 34, तो 5 3 8 और 4 12 का 2 1 और 4 और 6 10 3 13 और 1 14, 142 के हो गया। माइनस 100 माइनस 70 कितना हो गया, माइनस का 170 हो गया, हाँ, और माइनस का 170 बटा में 9 हो गया, बराबर में कितना 600 हो गया आपका। सब जोड़ दिए इसको। आप बोलिएगा यहां पर इसको सॉल्व करेंगे हम, है ना, 140 शायद रिजल्ट देगा। देखो तो 170 जाके इधर 600 में जुटेगा तो कितना हो गया, 770 हो जाएगा आपका। प्लस कर दिए 770 हो गया, है ना जी। और फिर इसके बाद इसको भी ले जाकर उधर प्लस कर दो, प्लस कर दीजिए, कितना हो जाएगा 170 और बटा में 9 हो जाएगा। इधर हो जाएगा कितना, 142 के हो जाएगा। अब देखिएगा 142 के बराबर कितना होगा जी, तो यहां पर आपका हो जाएगा 0 और 963 का 3 6 और 963 और 6 69 हो गया। 69 30 प्लस 170 7100 होगा क्या, 7100 और बटा में 9 हो गया। तो जहां तक हमें लगता है कि 142 से कटेगा 50 बार में, तो 50 बटा 9 हो गया के का मान। के का मान 50 बटा 9, किसका हिस्सा पूछता है, ए का पूछता है, तो यहां बैठा देंगे तो आंसर नहीं हो जाएगा। देखो ए का मान पूछता है तो 45 गुना के का मान कितना है 50 बटा 9 माइनस में 100, तो 9 से कट जाएगा 5 बार में, 50 पंचे 250 में से 100 घटाए तो 150, और 150 हमारे सवाल का सही जवाब हो जाएगा, 150 आंसर होगा, ना कि 140 होगा। तो ये चीजें यहां पर करना है, आप नोट करिए और जितना बताएं उतना समझने का पहले प्रयास करिए, उसके बाद की बात मैं करता हूं। नोट करिएगा, के का मान जो मिला उसको हम बैठा दिए ए वाले में, क्योंकि ए का मान पूछ रहा है। बी का मान पूछता तो इसमें बैठाते, सी का मान पूछता तो इसमें बैठाते।
चलिए लिख लिए इसको, एक बार मैं रिपीट कर रहा हूं, ध्यान दीजिएगा सब लोग, फिर से समझने का प्रयास करिएगा क्या कहता है सवाल। देखो सवाल हमारा यही है कि 600 रुपया टोटल है, और फिर इसके बाद कहता है कि एबीसी में बांटना है। अब कह रहा है ए के हिस्से का ए का 2/5 से 40 रुपया ज्यादा तो प्लस 40, बी के 2/7, 2/7 से गुणा कर दिए 20 रुपया ज्यादा प्लस 20, सी का 9/17 किए 10 रुपया ज्यादा प्लस का 10 कर दिए। ठीक है, अब कहता है ये सभी आपस में बराबर है, इतना बराबर इतना बराबर इतना है। अब तीन टर्म बराबर है, अब दो नहीं है तीन बराबर है। दो बराबर है तो LHS RHS इधर उधर करके वहीं पे सॉल्व कर लेते हैं, लेकिन तीन टर्म यहां पे बराबर है तो ये तीनों कोई ना कोई कांस्टेंट के बराबर होगा। तो यहां पर हम के मानने से बेहतर मैंने क्या कहा कि आप इसका एलसीएम लेकर के आप मान लो। एलसीएम कितना लिया था तो कितना आया था, 18 आया था, तो 18 के हमने मान लिया। देखो 18 मानने से ही फायदा हुआ कि 2 से 18 यहां कट गया, 2 से ही 18 कट गया और 9 से यहां पर 18 कट गया, नहीं तो फिर ये भिन्न और बनता है यहां। यही फायदा 18 के जरूर मानना है। अब चलिए ए का मान हम निकालना चाहेंगे, ए का मान निकालना चाहेंगे तो बाकी सबको जो है उधर फेंकिए आप। तो देखो इतना बराबर एक बार 18 के करेंगे, फिर इतना बराबर एक बार 18 के, फिर इतना बराबर एक बार 18 के, और कोशिश करेंगे ए का मान लिखने का, बी का मान लिखने का और सी का मान लिखने का। तो बोलिए क्या होगा, 18 के माइनस 40 होगा ना भाई, 18 के माइनस 40, आई जो 2/5 है ना हो जाएगा 5/2। देखो 5 जाएगा ऊपर और 2 उतरेगा नीचे। उसी प्रकार बी का मान तो हो जाएगा 18 के माइनस 20, 7/2 से गुणा, और 18 के माइनस 10 और 17/9 से गुणा। इतना हो गया ए का मान, ये हो गया बी का मान और ये हो गया सी का मान। यही तीनों को जोड़ देंगे तो बराबर 600 हो जाएगा। मैंने इसको भी थोड़ा सा आगे बढ़ा दिया, इसको भी हमने थोड़ा आगे बढ़ा दिया, एक स्टेप बढ़ा दिया है, है ना। अब यहां पर इन सबको जोड़े तो 45, 63 और 34 जोड़े 142, इसको जोड़े तो माइनस 170 और इसको क्या है माइनस 70/9 बराबर 600।
अब 170 जो माइनस में इधर जाएगा प्लस में तो जाएगा 770, और फिर ये जो माइनस में जाएगा उधर प्लस में, इधर 142, बेन का जोड़ जोड़ दिए, इससे 50 बार में कट गया, यानी के का मान 50/9 हो गया। अब जो चाहिए, अगर आपको ए चाहिए तो के का मान यहां बैठा दो, बी चाहिए तो के का मान यहां बैठा दो, और सी चाहिए तो के का मान आप यहां बैठा दो, समझे? एबीसी का मान निकल जाएगा आपका। तो यही तरीके यहां पर आप सभी को लगाना होगा। इसमें अगर किसी को कोई दिक्कत हुआ तो आप हमसे पूछिए। इसमें अगर किसी को कहीं पर ना बुझाया तो बोलिएगा, जितना बताएं ओकरा में कहीं पर ना बुझाया तो बोलिएगा। सबको बुझा गया है? सबको बुझा गया। चलो अब अगले सवाल में यही चीज सोचेंगे, लेकिन इतना लिखेंगे ना, इतना बराबर इतना है ना, और शॉर्ट करने का प्रयास करेंगे, करेंगे यही, लेकिन देखिए ना इधर ध्यान दीजिए, कुछ जल्दी होगा आपका। तीसरे में और कम समय लगे, चौथे में और ही कम हो जाएगा, फिर समय नहीं लगेगा। सुनिए इधर, 500 रुपए को एबीसी में बांटना है और एक के हिस्से का 2/5 से 16 रुपए ज्यादा, तो सीधा लिखेंगे 2a/5 plus 16। फिर कह रहा बी के हिस्से के 3/4, तो 3/4 बी से 70 रुपया कम, तो 70 घटा दिए। और सी के हिस्से के 3/5, तो 3/5 सी से 4 रुपया कम, सब बराबर है, बराबर कर दिए। अब बोलो जल्दी से, यहां पे कितना है 2, यहां 3, यहां 3, बोलो 2 3 3 का लसा 6, तो यहां पे मान लेंगे कितना, 6 के मान लेंगे, यस 6 के हम मान लेंगे। और अब यहां मौखिक देख के बोलो ए का मान कितना होगा, तो 6 के माइनस 16, देखिएगा 6 के माइनस 16 है और 2/5 है तो 5/2, किसका मान, ए का मान। फिर इसको इससे इक्वेट करेंगे तो हो जाएगा 6 के प्लस में 70, माइनस में प्लस में जाएगा ना जी, या 3/4 है तो 4 बटा ये हो गया बी का मान। फिर इसको इससे इक्वेट करेंगे तो हो जाएगा 6 के प्लस 4, और गुना में 3/5 है तो 5/3 से गुणा कर देंगे सी का मान, और जोड़ के बराबर 500 नहीं कर देंगे, बोलिए जोड़ के 500 करेंगे जी, जोड़ के 500 कर देंगे। ये ए है, ये समझो ए है, समझो क्या ये है, सी है, अब बराबर 500। अब यहां पर इसको सॉल्व करने का प्रयास करना है, थोड़ा मौखिक करो आप। देखिए सुनिए, 6 5 30/2 कितना 15 के, 16 5 80/2 कितना 40, 6 चौके 24/3 कितना 8 के, और 70 चौके 280 बटा 3 नहीं कट रहा है, कोई बात नहीं। 6 5 30 बटा 3 कितना, 10 के है, नहीं होगा, और 4 5 20 बटा 3 हो जाएगा। बोलिए बराबर कितना, 500। 15 के अब 8 के 23 के और 10 के 33 के हो गया, 33 के हो गया। फिर सुनिएगा यहां पर देखो, यहां पर ये माइनस कैसे हुआ जी, माइनस कैसे हुआ, तो काय नहीं बोले आप, हैं प्लस ना हो गया। हाँ अब सुनिएगा यहां पर, अब आप जोड़ो, आप जोड़ो 280 बटा 3, अब 20 बटा 3 जोड़ेंगे तो 300 बटा 3 मतलब 100। 280 बटा 3 अब 20 बटा 3 जोड़ेंगे 300 बटा 3 मतलब 100, और 100 माइनस 40 60, 60 जाके घट गया तो 440। 11 से 3 बार में और 11 से 40 बार में, तो के का मान हो गया 40 बटा 3। अब के का मान 40 बटा 3 हो गया तो ए बी सी शायद सब निकालना था, तीनों निकालना है, ए बी सी तीनों निकालना है, तो के का मान 40 बटा 3 मिल गया। देखो यहीं पर है ए, ई क्या है बी और ई क्या है सी, सब में बारी बारी से बैठाना पड़ेगा सब लिखने के लिए। तो बोलिए ना, मौखिक करिए, 40 बटा 3 करेंगे तो 3 से कटेगा 2 बार में, 40 दूना 80, 80 में से 16 घटेगा 64, 2 से कटेगा 32, 32 पचे 160 ए का मान। बी का मान लिखना था फिर 40 बटा 3 बैठाएंगे, 3 से कटेगा 2 बार में, 40 दूना 80 प्लस 70 150, 3 से 50 बार 50 चौका 200, ऐसे करना है। फिर यहां पर सी का मान लिखना तो 40 बटा 3, 3 से 2 बार में 40 दूना 80, 4 84, 3 से 28 बार में 28 पचे ना बोलिएगा, अरे 140 होता है। देखो ये आंसर हो जाएगा आपका, इसके अलावा कुछ नहीं है, यही जो है सो है। इसके बाद एक और तरीके हम बता सकते हैं यहां पर ऑप्शन देख करके, जो कि हमारा अगर 500 नहीं पूरा तो फिर 1 सेकंड का सवाल ही है। कैसे, एबीसी तीनों का हिस्सा मांगता है, मांगता है ना तीनों का हिस्सा, तो तीनों को जोड़ के 500 पूरा आएंगे। अगर मान लेते हैं 4 गो में एक के जगह पूरा रहा है 500 तो भी ठीक है आपका। जोड़िए ना, 160, 140 और 200, 500 पूर गया। क्या यहां 500 पूर रहा है? लिख यहां भी 500 पूर रहा है, तब छोड़ दीजिए, है ना। मान लेते हैं 500 जोड़ने पर सब जगह पूर रहा था, तो फिर सारे ऑप्शंस को चेक करना, फिर तो वही बात हो जाएगा आपका। वैसे ऑप्शन से भी आप चाहे तो चेक कर सकते हैं, है ना। चलिए एक और तरीके देखते हैं अकॉर्डिंग टू ऑप्शन।
एग्जाम में अगर एक क्वेश्चन पूछ दिया तो, एग्जाम में पूछ दिया नहीं पूछा है, कौनो सवाल ऐसे भी तो होता है, जैसे वो सवाल अभी पहले में था कि 80 ज्यादा और 70 ज्यादा, अब 1 सेकंड 2 सेकंड का सवाल है तो वो वाला समय बचता है ना जी। क्या नहीं पूछेगा, पूछेगा। एक आध सवाल, 2 सवाल, 3 सवाल, 4 सवाल बनता है, ऐसी बात नहीं है। अरे ये नहीं बनेगा, इसी जैसा 1-2 सवाल बनेगा ही बनेगा आपका। कुछ ऐसे भी तो 2-4 सवाल होते हैं जिसमें बिल्कुल ही समय नहीं लगता है, तो वो वाला टाइम तो सेव होता है ना। तो ये सब देखने को मिलेगा और करना सब पड़ेगा तब सिलेक्शन होगा, ऐसा नहीं खाली आसानका बना के आ जाए, है ना। तो यही चीज है ना, टाइम मैनेजमेंट वही तो है। जैसे कुछ सवाल ऐसे भी होंगे जो बिल्कुल मतलब कुछ कुछ तो एगो दूगो एकदम वन लाइनर होगा आपका, पढ़ो और बोल दो आंसर गणित में, तो वो वाला टाइम कहीं ना कहीं सेव हुआ, वही टाइम यहाँ पे झोंकना होता है। एगो दूगो वन लाइनर और एगो दूगो ऐसा मिल सकता है, हर शिफ्ट में ऐसा सवाल एक दो मिलेगा आपका। मैं इस सवाल की बात नहीं कर रहा हूं, लेकिन इसी के जैसा कोई भी चैप्टर सवाल हो सकते हैं। लेकिन देखो और थोड़ा सा शॉर्ट इसको किया जा सकता है। आप आइए थोड़ा ऑप्शन पे, और में अकॉर्डिंग टू ऑप्शन हमको एबीसी का हिस्सा हमसे पूछता है, है ना। एबीसी का हिस्सा हमसे क्या करता है, पूछता है। तो जरा देखिए इसको जोड़ के देखिए 500 पुर रहा है क्या, इसको जोड़ के देखिए 500 पुर रहा है, 500 पुर रहा है। इसको भी जोड़ने पर 500 पुर रहा है। अब ये होगा कि ये होगा, तो इसकी पहचान हो सकता है। आप लैंग्वेज पढ़ो, कर ए का 2/5 से 16 ज्यादा, तो यहां पर अगर ऑप्शन नंबर ए से आप चल रहे हैं तो दिक्कत क्या है बोलो। 160 का 2/5 से 16 रुपए ज्यादा, आप फिर कर बी के 3/4 यानी 200 का 3/4 से 70 रुपया कम, और सी का 3/5 यानी 140 का 3/5 से 4 रुपया कम बराबर है। क्या सही में बराबर है? तनी चेक कर लीजिए, अगर है तो फिर यही उत्तर हो जाएगा। देखो 5 से कटेगा 32 बार, 32 दूना 14 और 16, 32 दूना 64 16, नहीं बोलिएगा, अरे 80 80। यहां देखो 4 से कटेगा 50, 50 से 150 माइनस 70 80, और यहां बोलिए कितना 28 84 माइनस 4 80, बराबर हो गया क्या? मार दीजिए उत्तर, यही सही है। तो ई पहले बता देते तो ऊपर ना पढ़ते आप, ये पहले बता देते तो ओकरा पर ध्यान आप ना देते, है ना। इसलिए पहले हवा बनाए है ना, ताकि उसको आप सब लोग सीखो, जानकारी भी होना चाहिए। आई तो खैर बताइए करते। तो आप बताइए, अब तो कुछ कम समय लगेगा ना, अब तो कुछ कम लगेगा आपका। हाँ, मुखिया जी का चुनाव लड़ने वाला हूं, आशीर्वाद दीजिए। <laughs> मुखिया का चुनाव लड़े वाला नहीं, आशीर्वाद चाहिए आपको। आशीर्वाद जनता से मांगो तब कल्याण होगा, है ना। जनता होगा तब इसके पंचायत में थोड़ी ना वोट करने जा रहे हैं, हैं? आशीर्वाद चाहिए वहां के पब्लिक से, तब मुखिया बनिएगा आप। आगे बढ़ते हैं। सही बात है, आजमाना चाहिए, है ना। <laughs> लेकिन होता है किसी ने गांव में सही कहावत कहा है ना, किसी से अगर बदला लेना है, पुरानी दुश्मनी को अगर ये करना है, है ना, तो उसको चुनाव लड़ाने के लिए उकसा दो, चुनाव लड़ने के लिए, है ना। घोड़ा खरीदवा दो ना, घोड़ा रोड़ा ना तो दतनी पोरा, ऐसे कुछ कहावत है ना, ये बर्बाद कर देगा आपका। घोड़ा, घोड़ा अगर किसी को खरीदवा तो घोड़ा में भी खर्च बहुत आता है। 5-5 लीटर उसको दूध चाहिए दिन भर में, इतना इतना चना चाहिए और बहुत सारी चीजें आपका। दिन भर उसको पकड़ के खखोरित रहिए, साफ करित रहिए उसको, है ना। अपन देह साफ नहीं करना है लेकिन उसको साफ करना है, है ना। नहीं, नॉर्मल आदमी अगर एक घोड़े को खरीद लेगा तो क्या होगा, वो बर्बाद ना हो जाएगा। और रोड़ा, रोड़ा इन the sense मतलब होता है घर में काम लगा देना आपका। घर में भी मतलब अपनी क्षमता से ज्यादा अगर खर्च कर दीजिएगा तो भी बर्बाद होना ही है। घर में क्या है कि अगर 50 लाख रुपए खर्च कर दिए फिर भी लगता है कि और कुछ करते, है ना। ओकरा में कितनों खपाइए खपते चल जाएगा आपका। आए वो दतनी पोरा, मतलब बाल बच्चा जो है ना अगर उस तरह का हो गया <laughs> मतलब उसको काम धाम से कोई मतलब नहीं है, जहां चल रहा है बस वहां दांत नहीं पोर रहा है ना, <laughs> तो भी बर्बाद कर देगा आपका, पूरा खानदान खराब कर देगा। तो सही कहा है, रोड़ा कौन कौन बोले, घोड़ा रोड़ा और दतनी पोरा है ना, ऐसे कुछ हमारे क्षेत्र में कहावत है, बिल्कुल सटीक है, सही आपका। और हम वो दतनी पोरा को हटा के वो चुनाव बोलते रहे ना, चुनाव लड़ा हारा बर्बाद। बहुत लोग तो कर्जा लेता है, 4 लाख 5 लाख 7 लाख उठा के खूब खर्च कर दिया, और जिस दिन चुनाव का रिजल्ट आया हार गया, उस दिन पानी चढ़ना शुरू हो जाएगा उसका, ना, हॉस्पिटल में एडमिट हो जाएगा, <laughs> कोमा में चल जाता है। चले फिलहाल तो आज की सेवा यहीं तक। यहां से आगे देखो इस टाइप का सवाल आप लोग बना के आइएगा। एक और चीजें है, सुनिएगा थोड़ा सा। इस रविवार को शाम में 4 बजे क्लॉक चैप्टर रीजनिंग का बिल्कुल फ्री पढ़ाया जाएगा आपका, free classes, free notes, card वगैरह जांच नहीं होगा। तो आप सब लोग इस संडे को शाम में 4 बजे जरूर आइए। कौन सा चैप्टर पढ़ने? क्लॉक। सभी को आना है। 2 से 2.5 घंटे का क्लास चलेगा और चैप्टर पूरा आपका कंप्लीट हो जाएगा आपका। चलिए निकलिएगा। हाँ, विजय सर के साथ, अगर ankush sir के साथ भी करना है फ्री क्लासेस तो कल सुबह में हम 8 से 10:30 लगा रहे हैं क्वाड्रेटिक इक्वेशन का बिल्कुल फ्री क्लासेस, लेकिन थोड़ा जगह का इशू हो जाएगा, इसलिए जिसको मन करे वही आना है, सबको मैं नहीं कह रहा हूं।
कल सैटरडे को गर्ल्स लोग निकलेंगे, कल सैटरडे को क्वाड्रेटिक इक्वेशन का फ्री क्लासेज लग रहा है, कल सुबह में ही 8 से 10:30 क्लासेज भी फ्री है, नोट्स भी फ्री दिया जाएगा। क्वाड्रेटिक इक्वेशन पूरा कंप्लीट कर दिया जाएगा कल 2.5 घंटे में आपका, थ्योरी विथ क्वेश्चंस। कोई समस्या कल के क्लास करने के बाद क्वाड्रेटिक में नहीं होगा, यह भी।